मात्र पाँच मिनट के लिए सोने से पहले ये एक छोटा सा काम कीजिएगा। यकीन मानिए आपकी आंखों की रोशनी बढ़ेगी, जोड़ों का दर्द दूर होगा, आपको खाया पिया बचेगा और शरीर को अद्भुत लाभ मिलेंगे और आप बुढ़ापे तक दौड़ते रहेंगे। आपकी स्किन पर ग्लो भी आएगा, चेहरे से आपकी उम्र का पता नहीं चलेगा। उम्मीद करती हूँ आज की ये जानकारी आपको बेहद पसंद आएगी। जानकारी अच्छी लगे तो मुझे अप्रिशिएट करने के लिए आज के इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। हेलो एवरीवन, welcome back. मैं आपकी होस्ट संतोष मधु, एक Certified Dietitian और एक Naturopath. जब भी दिन भर हम काम करते हैं तो अक्सर थकान इतनी ज़्यादा हो जाती है कि कुछ भी अपने शरीर पर अप्लाई करने का या काम करने का मन नहीं करता। पर यकीन मानिए अगर आज की इस वीडियो को देख करके पाँच मिनट भी आपने अपने शरीर को देने शुरू कर दिए तो ये आपके शरीर के लिए अद्भुत काम करेगा। चलिए सबसे पहले तो ये जानते हैं कि इस काम को करने से पहले सिर्फ एक दिन के लिए आपको 10 मिनट और देने हैं। उस 10 मिनट में आपको एक चीज़ बनाकर तैयार करनी है जिसका इस्तेमाल आपको रोज़ाना करना है। इसके लिए आपने क्या करना है, आपको लेना है यहाँ पर 250 ग्राम गाय का घी, शुद्ध देसी गाय का घी लेना है, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। इसके अंदर आपने आधा मुट्ठी यानी कि मान के चलिए थोड़े से सूखे नीम के पत्ते ऐड करने हैं। इसके अलावा इसमें दो से तीन लौंग ऐड करनी है और मात्र ज़रा सा चुटकी भर सेंधा नमक ऐड करना है। अब आप इसे पकाइए, तब तक पकाना है जब तक लौंग ना फूल जाए, बस उतना, और वो भी बहुत धीमी आंच पर, इस बात का ध्यान रखिएगा। जैसे ही लौंग अपना कलर चेंज करती है, हल्की सी फूल जाती है, तो आप गैस को बंद कर दें। अब इस घी को ऐसे ही रात भर के लिए छोड़ दीजिएगा। इस काम को करने में मुश्किल से मुश्किल आपको 10 मिनट लगेंगे। अब आपने क्या करना है, अगले दिन इस घी को छान करके किसी डब्बे में भर के रख लेना है। किसी भी डब्बे में, एयर टाइट डब्बे में भर के रख लीजिएगा। अब रात को सोने से पहले आपने इसमें से थोड़ा सा घी लेना है, दो से तीन बूंद, और अपने पैरों के तलवों में लगाना है और अच्छे से आपने मसाज करनी है। मसाज करने की कुछ खास टेक्निक है जो मैं आपको बताती हूँ। देखिए, सबसे पहले तो आपने कुछ बूंदें अपने पैर के तलवों में लगानी है। लगा करके सबसे पहले आप पैर की एड़ी की तरफ से इस तरीके से पंजों की तरफ मसाज करते हुए ऊपर जाएंगे। इस प्रक्रिया को लगभग पाँच से सात बार दोहराएंगे। इसमें जब आपकी फिंगर्स चलेंगी तो वो प्रेशर देंगी आपके जो नीचे पैर का तलवा है उसकी तरफ। जितने अच्छे प्रेशर से आप देंगे, ब्लड सर्कुलेशन बॉडी का उतना ही अच्छा रहता है, उतनी ही गहरी और अच्छी नींद आपको आती है। इसके बाद आपने क्या करना है, थोड़ा सा अपने हाथों पर लेना है यही गाय का घी और अंगूठे को लेना है आपने, और अंगूठे की कुछ इस तरीके से आपने पैर के अंगूठे की मसाज करनी है उसके बिल्कुल जड़ में कुछ इस तरीके से, और उसको इस तरीके से प्रेशर करना है।
उसके बाद सेम स्टेप आपने इसमें करना है, एक दो सेकंड, चार पाँच सेकंड जो भी आपको इसकी मसाज करनी है। उसके बाद हम फिंगर्स पे आएंगे, सेम टिप्स पर लगाना है हल्का सा और इसकी आपने मसाज करनी है। इस प्रक्रिया को आपने सारी उंगलियों के साथ करना है। उसके बाद आप अपने पैर को सीधा रखते हुए, जैसे मान लीजिए ये आपका पैर है और आपने यहाँ पर सारे में मसाज कर ली है, उंगलियों की भी कर ली, तलवे की भी कर ली। अब आपने हल्के हल्के हाथ से अपने पैर की एड़ी को ऊपर की तरफ उठाना है और पंजे को अपनी तरफ खींचना है, कुछ इस तरीके से बिल्कुल। इससे आपके नीचे के जितने भी नसें हैं उसमें खिंचाव आएगा और इससे आपका डाइजेशन मजबूत होता है। क्योंकि बहुत कम लोग जानते हैं कि हमारे शरीर में जो खून पाया जाता है उसमें से बहुत अत्यधिक मात्रा में जो खून है वो हमारे की पैर की पिंडलियों में ही पाया जाता है। दोनों पिंडलियों में मिला करके लगभग आधा लीटर खून पाया जाता है। तो आप देखिए जितना खून हमारे पूरे शरीर के किसी भी हिस्से में नहीं रहता उतना हमारे पिंडलियों में रहता है। जब आप बेसिकली पिंडलियों की मसाज करते हैं तो ये जो आपका खून है ये आपके पेट की तरफ, आपके शरीर की तरफ जाता है, जिससे डाइजेशन में मदद मिलती है, भूख अच्छी लगती है। दूसरा, इस तरीके से मसाज करने से आपकी आंखों की रोशनी बढ़ती है। तीसरा, आपकी थकान दूर होती है और आपको नींद बहुत अच्छी आती है। चौथा, चेहरे पर ग्लो आता है, क्योंकि इससे आपकी थकान दूर होगी, आपको नींद अच्छी आएगी, स्ट्रेस दूर होगा, तो आपके चेहरे पर ग्लो खुद ही खुद आएगा। और इसके अलावा बाल झड़ने बंद हो जाते हैं। इस तरीके से मात्र मसाज करने से आपके पैरों की जकड़न, दर्द, घुटनों के दर्द में आपको आराम मिलता है। अगर आप इस तरीके से मसाज और अंगूठों की उंगलियों की मसाज कर चुके हैं तो आप चाहें तो इस तरीके से अपने पंजे को ऊपर नीचे भी 10 से 12 बार कर सकते हैं। इससे अगर आपकी नसों में किसी तरह का ब्लॉकेज है, वेरिकोज वेन्स की प्रॉब्लम है, तो वो समस्या भी दूर हो जाती है। और इतना छोटा सा काम करने मात्र से अगर आप मानिए महीने में 10 या 12 दिन के लिए भी कर लेते हैं तो शरीर को बहुत लाभ मिलते हैं। उम्मीद करती हूँ आज की ये जानकारी आपको बेहद पसंद आई होगी। जानकारी अच्छी लगी है तो मुझे अप्रिशिएट करने के लिए आज के इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए फिर मिलूंगी किसी नई जानकारी के साथ, तब तक अपना बेहद ख्याल रखें और हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye.